तालुका के वडनेर की हेमंत नागपुरे की दुकान गुरुश्री ज्वेलर्स वडनेर का शटर तोड़कर अज्ञात चोरों ने दुकान में प्रवेश करके दुकान में की 25 ग्राम सोने के गहने, 2 किलो चांदी के गहने, नकदी पाँच हजार रुपए एवं डीवीआर मशीन नगद पाँच हजार रुपए, ऐसा कुल मिला के दो लाख छिहत्तर हजार छह सौ सत्तर रुपए का माल चुरा कर ले गए। इस बारे में पोस्टिव वडनेर में मामला दर्ज करके तहकीकात शुरू कर दी गई।
उपरोक्त चोरी का मामला स्थानीय गुन्हे शाखा वर्धा को सौंपा गया, जिसमें समांतर जांच की गई, जिसमें प्रथमतः 23 अगस्त 2021 को आरोपी डॉन सिंह दुधानी निवासी जरी जिला परभनी को हिरासत में लिया गया। आरोपी शिव सिंह वीर सिंह शिकलकर निवासी आंबेवली ठाणे, इसे दिनांक 22 सितंबर 2021 को ठाणे से हिरासत में लिया गया। तहकीकात के दरमियान 26 सितंबर को वर्धा व पोस्टे वडनेर की जांच दल को जालना एवं नांदेड़ भेजा गया। आरोपी सेवा सिंह सिकंदर सिंह टाक नांदेड़ तथा आरोपी मनोहर सिंह भ्युत सिंह प्रेम सिंह टाक निवासी जालना को बड़ी होशियारी से नांदेड़ एवं जालना से एक ही बार में हिरासत में लिया गया। उसके बाद सी सिंह टाक ने दी गई जानकारी पर नांदेड़ से गुनाह में चोरी किए गए माल में एक किलो तीन ग्राम चांदी के गहने जिसकी कीमत तिहत्तर हजार नौ सौ अड़सठ रुपए का मुद्देमाल जब्त किया गया। सेवा सिंह टाक इसे कलम 411, 414 भानवी, मनोहर सिंह टाक इसे चार सौ सत्तावन, तीन सौ अस्सी भानवी अन्वय हिरासत में लिया गया। आगे की जांच वडनेर पुलिस कर रही है। उक्त काम को गोपाल ढोले, राजू सोनपितरे, निरंजन वर्भे, गजानन लामसे, यशवंत गुल्हर, हमीद शेख, रामकिशन इप्पर, नवनाथ मुंडे, पवन पन्नासी, अभिजीत वाघमारे, अजू रिठे, रंजीत वाले, साइबर सेल के अनूप कावड़े, अंकित जिभे एवं पुलिस स्टेशन शिवाजी नगर नांदेड़ के पुलिस अमलदार काका साहेब जगताप, राजू डोंगरे ने अंजाम दिया। BCN news के लिए हिंगनघाट से रवि येनोरकर की रिपोर्ट।